गुरुवार की दोपहर करीब दो बजे के आसपास जोरदार बारिश हुई। इसी दौरान खेत में काम कर अपने पति के साथ बैलगाड़ी में बैठकर वापस घर लौट रही महिला नरखेड़ तहसील के रामठी के शिंपी नाले में आई, बाढ़ के पानी में बह गई। इस हादसे में बैलगाड़ी भी बह गई। पति ने महिला को बचाने का काफी प्रयास किया, लेकिन उसे सफलता नहीं मिली।
बताया गया कि दोपहर को मूसलाधार बारिश होने से गांव के नदी नाले पूरी तरह से भरकर बहने लगे, लेकिन सुबह आसमान साफ होने से रामठी निवासी किसान वामन सवई खेत में मूंगफली तोड़ने के लिए पत्नी के साथ गए थे। इसके अलावा उन्होंने अपने साथ अन्य दो खेत मजदूर महिलाओं को भी लिया था, परंतु दोपहर को अचानक मूसलाधार बारिश की शुरुआत हुई। जब सवई ने देखा कि अब बारिश रुकने वाली नहीं है, तो वे पत्नी वंदना और दोनों महिला खेत मजदूरों को अपनी बैलगाड़ी में बिठाकर घर की ओर निकल पड़े। लौटते समय शिंपी नाला पानी से पूरी तरह भरा हुआ था। इसे पार करते समय बैलगाड़ी सहित सभी बह गए। किसान वामन सवई तैरना जानते थे। उसने दोनों महिला मजदूरों को तो बचा लिया, परंतु अपनी पत्नी को नहीं बचा पाया। घटनास्थल से कुछ ही दूरी पर उसका शव मिला। घटना की जानकारी जलालखेड़ा पुलिस स्टेशन को दी गई। सूचना मिलते ही थानेदार हरिश्चंद्र गावड़े सहित मेंढला के बीट जमादार पुरुषोत्तम धोंडे, शरद घोरमाड़े, तलाठी वहाने, दिवाकर गांजरे, रामटी के पुलिस पाटिल प्रफुल्ल मुसले ने महिला का शव का पंचनामा कर पोस्टमार्टम के लिए जलालखेड़ा रवाना कर दिया।